Hello guys, welcome to Piyush PCS. और आज हम लोग चलेंगे madhyakalin bharat में मराठा राज्य और मराठा राज्य संघ, जो कि part7 है। और आप लोगों ने अभी तक 1 टू 6 पार्ट नहीं देखा है, जो कि टॉपिक वाइज कराया गया है, तो आप लोग मेरे playlist में जाकर देख सकते हैं। playlist का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और आप लोग चाहे तो साइंस भी देख सकते हैं, उसका भी ये playlist, मैथ का भी playlist है, रीजनिंग का भी playlist है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ? तो रायगढ़ में हुआ। शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ? रायगढ़ में। नेक्स्ट है, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? तो औरंगजेब के शासनकाल में। संभाजी की हत्या कब कर दी गई? औरंगजेब के शासनकाल में। नेक्स्ट है, पानीपत की तीसरी लड़ाई 1761 ईस्वी में किनके बीच हुई? तो पेशवा बाजीराव द्वितीय और अहमद शाह अब्दाली के बीच हुई। पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके किसके बीच हुई? पेशवा बाजीराव द्वितीय और अहमद शाह अब्दाली के बीच हुई। नेक्स्ट है, शिवाजी को कर्म दर्शन का उपदेश देने, देने वाले एवं शिवाजी के पुत्र संभाजी को मराठा को संगठित और महाराष्ट्र धर्म को प्रचारित करने का उपदेश देने वाले मराठा संत थे समर्थ रामदास। कौन थे? समर्थ रामदास। कौन थे? वो ये उपदेश दे दिए हैं संभाजी को मराठा को संगठित करने और महाराष्ट्र धर्म को प्रचारित करने का ये उपदेश दिए थे। कौन? समर्थ रामदास। नेक्स्ट है, लॉर्ड वेलेस्ली की सहायक संधि सब्सिडरी अलायंस को स्वीकार करने वाला भारत वाला पहला मराठा सरदार था पेशवा बाजीराव द्वितीय। जो सहायक संधि को सबसे पहले मराठा सरदार में स्वीकार किया था वो कौन था? पेशवा बाजीराव द्वितीय। कौन? पेशवा बाजीराव सेकंड। कौन? पेशवा बाजीराव सेकंड। नेक्स्ट है, सरंजामी प्रथा किससे संबंधित थी? तो मराठा भू राजस्व व्यवस्था से सरन, सरंजामी प्रथा संबंधित है थी। शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ? तो शिवनेर के दुर्ग में हुआ। शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ? शिवनेर के दुर्ग में हुआ। नेक्स्ट है, काशी के किस प्रसिद्ध विद्वान ने शिवाजी का राज्य राज्य अभिषेक करवाया? तो श्री विश्वेश्वर जी गंगा भट्ट ने शिवाजी का राज्य अभिषेक करवाया। अगला है, शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान कौन सा था? तो कर्नाटक अभियान। शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान कौन सा था? तो कर्नाटक अभियान। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट Question है। नेक्स्ट देखते हैं, सर ए नौबत का अर्थ था सेनापति। सर ए नौबत का अर्थ है सेनापति। क्या है? सेनापति। सर ए नौबत सेनापति।
नेक्स्ट है, सर देशमुखी की वसूली शिवाजी इस आधार पर करते थे कि वे महाराष्ट्र पुश्तैनी सरदेशमुख प्रधान मुखिया हैं। सरदेशमुख, सरदेशमुखी राजस्व का कितना प्रतिशत होता था? तो जो सरदेशमुखी था वह राजस्व का दस परसेंट होता था। कितना परसेंट होता था? दस परसेंट होता था। मराठा काल में स्थायी घुड़सवार, मराठा काल में स्थायी घुड़सवार सेना एवं अस्थायी घुड़सवार सेना क्या कहलाती थी? तो पागा या बरबीर एवं सिलदार, पागा या बलबीर एवं सिलदार कहलाती थी। मराठा कालीन घुड़सवार सेना में एक हवलदार के अधीन कितने घुड़सवार होते थे? तो पच्चीस। एक हवलदार के अधीन कितने घुड़सवार होते थे? तो पच्चीस। नेक्स्ट देखते हैं, मराठा कालीन पैदल सेना में एक नायक के अधीन, एक नायक के अधीन, ठीक है, कितने पा-, पायक या पद सैनिक होते थे? यानी पैरों से चलने वाले बिना किसी अश्व के या फिर गज के, तो वो थे नौ। नेक्स्ट है, शिवाजी ने मजबूत नौसेना का गठन किया था। शिवाजी का सर्वप्रथम नौसैनिक बेड़ा कहाँ स्थापित हुआ? तो शिवाजी का नौसैनिक बेड़ा सबसे पहले कहाँ स्थापित हुआ? तो कोलाबा में। कहाँ? कोलाबा में। शिवाजी का सर्वप्रथम नौसैनिक बेड़ा कहाँ स्थापित हुआ? कोलाबा में। कहाँ? कोलाबा में। नेक्स्ट देखते हैं, मराठा मंडल या मराठा राज्य संघ, मराठा कन्फेडरेसी की स्थापना किस पेशवा के समय हुई? बालाजी विश्वनाथ के समय में मराठा राज्य की पेशवा की स्थापना हुई। मुगल एवं मराठों के बीच हुई 1719 ईस्वी की संधि को रिचर्ड टेम्पल ने मराठा साम्राज्य का मैग्ना कार्टा कहा। यह संधि बालाजी विश्वनाथ एवं सैयद बंधुओं ने किसके नाम पर की थी? तो मराठा छत्रपति साहू एवं मुगल बादशाह रफी उद्दराज। किसके किसके नाम पर किया था? तो मराठा छत्रपति साहू एवं मुगल बादशाह रफी उद रजात। नेक्स्ट है, मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन थी? तो ताराबाई। कौन थी मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन थी? तो ताराबाई। नेक्स्ट है, वह अंतिम छत्रपति कौन था? अंतिम छत्रपति कौन था जिसने संपूर्ण अधिकारों का भोग किया और जिसके बाद मराठा छत्रपति नाम के राजा रह गए और धीरे धीरे सारी शक्ति पेशवा के हाथ में चली गई? तो साहू प्रथम। कौन? साहू प्रथम। साहू प्रथम। नेक्स्ट है, किसे लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता है? लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार किसे कहा जाता है? तो बाजीराव प्रथम। किसे कहा जाता है? बाजीराव प्रथम को कहा जाता है।
नेक्स्ट है, किस पेशवा ने मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला को मराठा, मोहम्मद शाह रंगीला को मराठा शक्ति की एक झलक दिखाने के लिए सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया और मोहम्मद शाह को मालवा की सूबेदारी पेशवा के नाम करने के लिए विवश कर दिया? तो कौन थे? बाजीराव प्रथम। कौन? बाजीराव प्रथम। नेक्स्ट है, किस मराठा सरदार ने पूर्व में बंगाल, बिहार, उड़ीसा में 1741 से सत्रह सौ इक्यावन के बीच मराठा शक्ति का प्रसार किया और बंगाल के नवाब अली वर्दी खां को संधि करने पर विवश किया? तो रघुजी भोसले। कौन था जो बंगाल के नवाब अली वर्दी, अली वर्दी खां को संधि के लिए विवश किया? वो कौन था? रघुजी भोसले। नेक्स्ट है कि किसने दिल्ली में मुगल बादशाह की सहायता के लिए रखे गए अपनी सेना का वेतन चुकाने के लिए दिल्ली के दीवान ए आम की छत से चांदी निकलवा ली? दिल, दिल, दिल्ली के दीवान ए छत से चांदी निकलवा ली, तो वो था सदाशिव राव भाऊ। ये चांदिये निकलवा लेता था। दो मोती जल में घुल गए, सोने की सत्ताईस मोहरें खो गई खो गई। चांदी और तांबे की जो हानि हुई उसका कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता। यह किससे संबंधित है? तो पानीपत का तृतीय युद्ध में मराठा सेना के विनाश से है। किससे है? पानीपत का तृतीय युद्ध में मराठा सेना के विनाश से है। पानीपत के तृतीय युद्ध में मारे जाने वाले दो महत्वपूर्ण सैन्य सरदार कौन थे? तो विश्वास राव और सदाशिवराव भाऊ। कौन थे? विश्वास राव और सदाशिवराव भाऊ। किस इतिहासकार ने अपनी पानीपत कहा अपनी कहा पानीपत का तृतीय युद्ध एक निर्णायक युद्ध था? एक निर्णायक युद्ध था। मराठा सेना की मुकुटमणि वहीं गिर गई थी और इस युद्ध के पश्चात मराठों के अखिल भारतीय साम्राज्य के स्वप्न नष्ट हो गए। तो ये कौन कहा था? किस इतिहासकार ने? तो जदुनाथ सरकार ने कहा था। कौन कहा था? जदुनाथ सरकार ने। नेक्स्ट है, शिवाजी के बाद किसने गुरिल्ला युद्ध को, गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया? तो बाजीराव प्रथम। कौन किया? बाजीराव प्रथम। गुरिल्ला युद्ध का संचालन दोबारा से किसने चालू किया शिवाजी के बाद? तो बाजीराव प्रथम ने किया। किसने किया? बाजीराव प्रथम ने। नेक्स्ट है, किस मराठा पेशवा को मैकियावेली कहा जाता है? तो नाना फडणवीस को। क्या कहा जाता है? मैकियावेली। मैकियावेली किसे कहते हैं? नाना फडणवीस को। क्या बोलते हैं? नाना फडणवीस को मैकियावेली। नेक्स्ट है, वर्ष 1771 में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम को पुनर्स्थापित करने वाला मराठी सरदार कौन था? तो मददाजी सिंधिया। कौन था? मददाजी सिंधिया। पुनर्स्थापित करने वाला दिल्ली के गद्दी पर शाह आलम को दिल्ली के गद्दी पर पुनः स्थापित करने वाला कौन था? मददाजी सिंधिया। कौन था? मददाजी सिंधिया। नेक्स्ट है, मराठा सचिवालय कहलाता था फाद। मराठा सचिवालय क्या कहलाता था उस वक्त? फाद कहलाता था। नेक्स्ट है, किस मराठा सरदार ने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया? तो महदाजी सिंधिया ने से, सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया। तो यूरोपीय ढंग से सेना का गठन करने वाला कौन था मराठा सरदार? तो मददा महदाजी सिंधिया। कौन था? महदाजी सिंधिया। किसने कहा कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ? तो ग्रांड डफ ने। कौन कहा था? ग्रांड डफ ने। कौन कहा? ग्रांड डफ ने। नेक्स्ट है, अहमद शाह अब्दाली के भारत पर आक्रमण और पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ने का तत्कालिक कारण क्या था? वह मराठों द्वारा लाहौर से अपने वायसराय तैमूर शाह के निष्कासन से बदला लेना चाहता था। तत्कालिक कारण क्या था? पानीपत का तीसरा लड़ाई लड़ने का तत्कालिक कारण क्या था कि वह मराठों से, यानी अहमद शाह अब्दाली मराठों से लाहौर, मराठों द्वारा लाहौर से अपने वायसराय तैमूर के निष्कासन का बदला लेना चाहता था। नेक्स्ट है, मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा गया? तो बालाजी विश्वनाथ को। मराठा राज का दूसरा संस्थापक किसे कहा गया? बालाजी विश्वनाथ को। नेक्स्ट है, शिवाजी के साम्राज्य में राजधानी कहाँ थी? तो रायगढ़। शिवाजी के साम्राज्य में राजधानी कहाँ थी? रायगढ़। शिवाजी के साम्राज्य में राजधानी कहाँ थी? रायगढ़। वह कौन सेना नायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने सोलह सौ उनसठ ईस्वी में शिवाजी को जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने के लिए भेजा था? तो अफजल खां। अफजल खां था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने भेजा था शिवाजी को जिंदा या मुर्दा पकड़ के लाओ, इसे कहा गया था। शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? आगरा के नगर में कैद थे। कहाँ के नगर में कैद थे शिवाजी? आगरा के नगर में कैद थे। एक इतिहासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा, वह कौन था? काशीराज पंडित। कौन इतिहासकार तीसरी पानीपत की लड़ाई को देखा, खुद देखा? तो काशीराज पंडित। शिवाजी औरंगजेब से, औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए? तो 1666 ईस्वी में। शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए? तो 1666 ईस्वी में।
नेक्स्ट है, संभाजी के बाद मराठा शासन को, मराठा शासन को किसने सरल और कारगर बनाया? तो बालाजी विश्वनाथ ने। किसने बनाया? संभाजी के बाद मराठा शासन को सरल और कारगर कौन बनाया? तो बालाजी विश्वनाथ ने बनाया। चौथ मुगल क्षेत्रों में भूमि एवं पड़ोसी राज्यों की आय को चौथा हिस्सा होता था। इस कर को किस वंश के शासकों ने वसूला? जो चौथ मुगल क्षेत्रों की भूमि एवं पड़ोसी राज्यों की आय का चौथा हिस्सा था, उसको कौन सा शासक वसूला था? तो मराठा वंश वसूला था। किसने प्रतिनिधि पद का सृजन किया जो पदक्रम में पेशवा से भी ऊपर था? तो राजा राम। प्रतिनिधि पद का सृजन कौन किया? राजा राम। और जो प्रतिनिधि पद था वो पेशवा से भी ऊपर था। नेक्स्ट है, यह यही समय है जब विदेशियों मुगलों को अपने देश से निकालकर अमर कीर्ति का अर्जन कर सकते हैं। यदि हम इस सुख सुख रहे पुराने वृक्ष के तने पर आयात करेंगे तो उसकी शाखाएँ अपने आप ही गिर जाएगी। यह किसने कहा? तो बाजीराव प्रथम ने कहा। किसने कहा? बाजीराव प्रथम ने। नेक्स्ट है, किसने पुर्तगालियों से सालसेट एवं बेसिन के द्वीपों को छीना? तो बाजीराव प्रथम ने। किसने छीना? बाजीराव प्रथम ने पुर्तगालियों से सालसेट और बेसिन के द्वीपों को छीना था। किस मराठा सरदार ने सत्रह सौ अंठावन उनसठ में पंजाब विजय किया? तो रघुनाथ राय ने सत्रह सौ अंठावन उनसठ में पंजाब पर विजय किया। किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता है? तो माधव राव को अंतिम महान पेशवा कहा जाता है, अंतिम महान पेशवा कहा जाता है। किस पेशवा के अबोध होने के कारण मराठा राज्य की देखरेख बड़ा भाई वाई वार भाई नाम की बारह सदस्यों की एक परिषद करती थी? तो माधव नारायण यानी सवाई माधव नारायण द्वितीय। कौन? सवाई माधव नारायण द्वितीय। नेक्स्ट है, पेशवाई को कब समाप्त किया गया? तो 1818 में। पेशवाई को कब समाप्त किया गया? तो 1818 में। गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक कौन था? तो शिवाजी। गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक कौन था? शिवाजी। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा को कहा जाता था, पेशवा कहा, पेशवा को क्या कहा जाता था? प्रधानमंत्री। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा को प्रधानमंत्री कहा जाता था।
यूरोपीय शक्तियों में किसने शिवाजी को तोपें प्रदान की? तो अंग्रेजों ने। यूरोपीय शक्ति में शिवाजी को तोपे, तोप कौन दिया? तो अंग्रेज दिया। शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया? तो पुरंदर की संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया, यानी लौटा दिया, दे दिए। शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे जीजाबाई से। किससे थे? जीजाबाई से। अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किस शासक के शासनकाल में थी? शिवाजी के शासनकाल में। अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किसके शासनकाल में थी? तो शिवाजी के शासनकाल में थी। और आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि हर ज़रूरतमंद के पास ये वीडियो पहुंच सके। चलिए अगला देखते हैं। शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक कौन थे? राजनीतिक गुरु और संरक्षक कौन थे? तो दादाजी कोंडदेव। कौन थे? दादाजी कोंडदेव। नेक्स्ट है, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने दी? राजा की उपाधि कौन दिया? औरंगजेब दिया। किसने दिया? औरंगजेब दिया। शिवाजी को पहाड़ी चूल्हा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी? औरंगजेब ने दी। तो औरंगजेब ने कौन कौन सी संज्ञा दी है? राजा की उपाधि दिया और पहाड़ी चूहा कहा, साहसी डाकू भी कहा, कौन? औरंगजेब कहा। शिवाजी के समय में अष्ट प्रधान कहा जाता था, आठ मंत्रियों का एक परिषद। अष्ट प्रधान आठ मंत्रियों का एक परिषद था। शिवाजी के बाद क्रमशः दूसरा छत्रपति एवं दूसरा पेशवा कौन बना? तो शिवाजी के बाद दूसरा छत्रपति संभाजी बना और दूसरा पेशवा कवि कलश बना। कौन बना? दूसरा छत्रपति संभाजी, दूसरा छत्रपति संभाजी और दूसरा पेशवा कौन बना? तो कवि कलश। नेक्स्ट है, किस मराठा शासक के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता है? तो शाहू। पेशवाओं के शासनकाल, शासन काल के नाम से किस मराठा शासक को जाना जाता है? तो शाहू को जाना जाता है। किसके समय में मराठा शक्ति अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची तथा साथ ही मराठा शक्ति का पतन आरंभ हुआ? तो बालाजी बाजीराव, इसी के समय में। किसने पानीपत की तृतीय युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया? तो सदाशिव राव भाऊ ने। किसने? सदाशिव राव भाऊ ने। किसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से बरासी में हुआ? माधव नारायण, माधव राव नारायण के शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध एवं तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के समय मराठा पेशवा कौन था? तो बाजीराव द्वितीय। कौन था? बाजीराव द्वितीय।
और द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध कब हुआ? 1803 से 1806 तक। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध कब हुआ? 1817 से 1818 तक। 1775 से 1785 के प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का कौन सा परि, परिणाम हुआ? परिणाम हुआ, क्या परिणाम हुआ? किसी भी पक्ष की जीत नहीं हुई, कोई नहीं जीता इसमें, टाई हो गया। शिवाजी की मृत्यु के बाद उत्तराधिकार के लिए किनके बीच लड़ाई हुई? तो राजा राम और संभाजी के बीच में। किसके बीच? राजा राम और संभाजी के बीच में। चौथ क्या था? पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी द्वारा शिवाजी द्वारा लगाया गया भूमि कर। चौथ क्या था? भूमि कर था। कौन लगाया था? शिवाजी। किस पर लगाए थे? पड़ोसी राज्यों में लगाए थे। दास बोध के रचनाकार कौन है? तो समर्थ रामदास। कौन? समर्थ रामदास। किसके रचनाकार? दास बोध के। ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की? तो महादा महा महादजी ने की, महादजी सिंधिया ने की। ग्वालियर राज्य की स्थापना कौन किया? महादजी सिंधिया। नेक्स्ट है, शिवाजी के अष्ट प्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह कौन था? वो सुमंत था। क्या कहलाता था? सुमंत कहलाता था। अष्ट प्रधान का सदस्य जो विदेशी मामलों का देखरेख करता था, विदेशी मामलों का देखरेख करने वाला क्या कहता था? सुमंत। शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्य राज्य अभिषेक करवाया? तो जून सोलह सौ चौहत्तर में। शिवाजी छत्रपति का उपाधि कब धारण किए और राज्य अभिषेक कब करवाए? तो जून सोलह सौ चौहत्तर में। कब? जून सोलह सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने राज्य अभिषेक के उपलक्ष्य में शिवाजी ने, ये गड़बड़ है। नेक्स्ट है, मराठा राज्य का अंतिम पेशवा कौन था? तो बाजीराव द्वितीय। कौन था? बाजीराव द्वितीय। कौन था ये? मराठा राज्य का अंतिम पेशवा। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से 1818 के दौरान हुई सबसे अंतिम संधि क्या थी? कौन सी थी? तो कानपुर की संधि थी। कौन सी सबसे अंतिम संधि थी? कानपुर की संधि। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो कि अंग्रेजों एवं मराठों के बीच अंतिम युद्ध था, उसका क्या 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 क्वेश्चन आ गया है। औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? ताराबाई के हाथों में था। जब औरंगजेब का मृत्यु हुआ तो उस समय मराठा को नेतृत्व कौन संभाल रहा था? ताराबाई संभाल रही थी।
और आज ही के साथ ही एक लास्ट क्वेश्चन है, देखते हैं शिवाजी का जन्म कब हुआ, उन्हें छत्रपति की उपाधि कब दी गई? तो शिवाजी का जो जन्म था वो 1627 में हुआ। जन्म 1627 में हुआ। जन्म कब हुआ? जन्म कब हुआ? 1627 में। और उन्हें छत्रपति का उपाधि कब मिला? 1674 में। कब उपाधि मिला? 1674 में। तो इसी के साथ आज का ये सेशन ख़त्म होता है। अगर आप लोगों ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए प्लीज़। और इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you.